सो हेलो व्यूअर्स, मेरा नाम है अंबुज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल the Technocratics. और आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं ये HP का m220 gaming mouse. तो कैसा है ये माउस, इसको देखेंगे और अनबॉक्स करेंगे, फिर उसके बाद इसका रिव्यू करेंगे। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम अपनी डेस्क पे चलते हैं और इसको अनबॉक्स करते हैं। तो चलिए, तो यार डेस्क सामने मेरे पास आ चुका है HP का m220 gaming mouse, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये है माउस का फिजिकल ओवरव्यू। और ये इसमें 5 DPI adjustment बने हुए हैं, जिसमें कि है 500, 1000, 1500, 2000 एंड 2500। और ये 7 बटन्स का माउस है, विद ऑप्टिकल सेंसर आता है। और पीछे देख सकते हैं, पीछे की साइड क्या लिखा है एक बार देख लेते हैं। HP का गेमिंग mouse m220 और mouse control your game instantly, switch between 5 DPI settings quickly और प्ले your full potential. बाकी इसकी पूरी वही कथा लिखी हुई है जो कि पढ़ने से नहीं समझ में आने वाली। और इसका प्राइस लिखा है, पैकिंग डेट लिखी हुई है। तो प्राइस ये इसका एक्चुअल नहीं है, एक्चुअल प्राइस तो अमेज़ॉन की डिस्क्रिप्शन में क्या कहते हैं मैं लिंक दे दूंगा, अमेज़ॉन की साइट से देख लीजिएगा। और यहाँ किनारे की साइड HP की ब्रांडिंग दी हुई है और इस किनारे पे कुछ सिस्टम रिक्वायरमेंट्स, व्हाट्स इनसाइड और स्पेसिफिकेशंस बताए गए हुए हैं। तो इस एक बार इसको भी धीरे से पढ़ लेते हैं। इनसाइड में एक माउस है कंटेंट्स में, और एक यूज़र मैनुअल है और एक सर्टिफिकेट है जो कि वारंटी कार्ड वगैरह को दर्शाता है। और सिस्टम रिक्वायरमेंट्स में लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज़ 7, 8.1 या 10 और मैक OS 10.3 और लेटर। और USB port वाला माउस है तो जाहिर सी बात है USB port होगा उसमें। और स्पेसिफिकेशन लिखा है USB wired, infrared, 500 DPI settings, number of button 7, button press distance 0.7 mm और weight button press force 65 grams plus minus 10 grams, up to 30 million times का कहते हैं बटन प्रेसिंग का जो इसमें लिखा हुआ है ऐसा, तो इसकी गारंटी है। और 5 वोल्ट्स 100 मिली एम्पेयर का एक इसका वोल्टेज है और केबल लेंथ है 1.7 मीटर। तो बाकी तो आप सब देख ही सकते हैं। खोलने के बाद एक बार मैं इसकी सील ब्रेक कर लेता हूँ। तो सील ब्रेक करता हूँ और उसके बाद आपको कैमरे में दिखाता हूँ। तो सील ब्रेक हो चुकी है और अब कैमरे के सामने माउस आ चुका है हम लोग का। और इसके अंदर देखें क्या क्या निकलता है। तो फिलहाल एक प्यारी सी ट्रे है, ये देखिए प्लास्टिक की, और उसके अंदर रखा हुआ है हमारा HP का एक माउस जो कि पीछे USB wired है।
और यार इसके बाद मैं देखता हूँ पीछे कुछ पेपर वर्क है जिसमें कि चाइनीज़ लैंग्वेज में कुछ वारंटी कार्ड का है, HP support का कुछ पैम्फलेट वर्क है। इसको साइड में रख देते हैं। आ जाते हैं अपने माउस की तरफ। तो ये है माउस की केबल, एकदम प्रीमियम क्वालिटी की है। और ये है एक मैग्नेटिक कंट्रोल वाला एक जो कि डिवाइस ख़राब होने से आपकी बचाएगा। एक इसमें कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स कुछ काम नहीं करती है, कुछ है इस तरह का। तो ये एक प्यारी सी ट्रे के अंदर हमारा माउस रखा है, इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। और वायर काफ़ी उलझ सा गया है, थोड़ा सीधा करना पड़ेगा। तो ये आ चुका है हमारे बाहर। और अब हम चलते हैं, इसको लगाते हैं पहले अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप पे। तो लैपटॉप पे पहले लगाते हूँ मैं और दिखाऊंगा आपको लैपटॉप की स्क्रीन के side by side DPI adjustment करके PIP mode में। और ये USB 2.0 3.0 compatible है। तो अब मैं इसको लगा लेता हूँ और ये मैंने लगाया है। तो देख सकते हैं आप कैसी कैसी लाइटिंग जल रही है। और इसको एक बार मैं अपनी वीडियो की स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ, तब मैं आपको पूरा इसका दिखाता हूँ कि क्या है क्या नहीं है। तो ये है फ़िलहाल माउस और इसका वायर बड़ी ही प्रीमियम क्वालिटी का है, आप देख सकते हैं। और इसमें देखिए कुछ सतरंगी लाइटें जल रही हैं। और बाकी आपको बटन्स के बारे में दिखा देते हैं। ये है लेफ़्ट क्लिक, राइट क्लिक, और ये है माउस व्हील जिसके बीच में भी एक क्लिक है। और ये है DPI adjustment buttons, ये है किनारे जो दो क्लिक जिसको आप प्रोग्राम कर सकते हैं बाद में। और बाकी पीछे देख सकते हैं कितना ख़तरनाक सा डिज़ाइन दिया हुआ है। और ये सॉरी मेरे से दब गया। और ये कुछ प्रोडक्ट नंबर और product name gaming mouse, DC 5 volt 100 milli ampere, और ये है इसका ऑप्टिकल सेंसर। और किनारे से आप देख सकते हैं बड़ी प्रीमियम डिज़ाइन के साथ लाइटिंग इफेक्ट जो आपको देखने को मिलता है। और HP का जो लोगो है वो ग्लो कर रहा है। और ये कुछ DPI adjustment button है जिससे कि हेल्प से आप DPI बढ़ा सकते हैं, DPI घटा सकते हैं, जो कि 5 एडजस्टमेंट हैं आप कर सकते हैं। और ये बड़ी ही प्यारी सी लाइटिंग जो जल चुकी है। और अब देख लेते हैं इसको एक बार उपयोग करके, इसका पूरा परीक्षण करके। तो रिफ़्रेश करता हूँ। और जो ग्रिप इसकी आ रही है ये छोटे पाम के लिए, बड़े पाम के लिए देख सकते हैं आप। कंपैरेटिवली एक कंपैरिजन के लिए एक और माउस मेरे पास रखा है, तो उसको भी एक बार मैं ले आता हूँ।
तो ये है HP का एक और मेरे पास माउस, एक गेमिंग माउस नहीं, नॉर्मल माउस है। आप कंपेयर कर सकते हैं कि कितना अंतर है दोनों में, दोनों मेरे पाम में ही है और देख सकते हैं ये इतना बड़ा अंतर है। और इसको लेकर के फील आ रहा है थोड़ा थोड़ा कि हे बस लो गेमिंग करो, ये वाला फीलिंग आ रहा है इसको लेकर के हाथ में। और बाकी वेट के मामले में भी कहें तो बल्कि लगता है थोड़ा सा, लेकिन अब आप टेबल पे रख के इसको, लेकिन अगर गेमिंग करेंगे तो देख लेते हैं। तो एक बार DPI adjust करके आपको दिखाता हूँ। ये मैंने प्लस का बटन दबा दिया है, एकदम मैक्स पे है अभी DPI, यानी 2500 पे। ये देखिए कर्सर कितना ज़ोर ज़ोर भाग रहा है, मैं हल्का हल्का हिला रहा हूँ और देख सकते हैं कर्सर कितना तेज़ भाग रहा है। और हल्का सा भी सेंसिटिविटी कंट्रोल, DPI का मतलब होता है डॉट्स पर इंच, और मेरी स्क्रीन में डॉट्स पर इंच के हिसाब से 25 डॉट्स पर इंच है और उसके हिसाब से ये स्पीड कवर करेगा। अब मैं एक DPI कम करता हूँ इसका, तो देख सकते हैं थोड़ा स्लो हो गया। I hope आप समझ पा रहे होंगे। फिर एक DPI और कम करता हूँ तो और स्लो हो चुका है माउस की स्पीड। और एक और कम करता हूँ तो एकदम मर सा गया है। फिर एक और कम करता हूँ तो अब तो रेंग रहा है केवल। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे। और चलिए अब गिन लेते हैं इसमें कितने कलर की लाइट हैं। तो R, फिर G यानी ग्रीन, और फिर है हमारा ब्लू, तो 3 हो गई हैं अभी तक फ़िलहाल, गिनते रहिए मेरे साथ। फिर है येलो 4 पर, उसके बाद येलो, और ब्रीथिंग LED है, ब्रीथिंग इफेक्ट्स, उसके बाद ये पर्पल 5 हो चुकी हैं। और फिर 6th में सियान कलर है, 6 हो गई। फिर ये वाइट कलर का है, तो 7 कलर्स का ये बढ़िया सा एक इफ़ेक्ट वाला माउस है। तो एक बार मैं अपनी लाइट्स बंद कर लेता हूँ रूम की, फिर आपको एक इसका जो ऑरा है वो मैं दिखाता हूँ कि कैसा है। तो यार मैंने लाइट्स ऑफ कर दी अपने रूम की, और ये देखिए कि इसका aura left side, right side, नीचे की साइड आ रहा है, ऊपर की साइड कोई ऑरा नहीं आ रही है, लेकिन कितना अच्छा इफेक्ट दे रहा है। HP का जो लोगो है अंधेरे में कितना अच्छा ग्लो कर रहा है, और मेरे RGB setup के साथ ये मैच हो रहा है, तो थोड़ा अच्छा भी लग रहा है, फीलिंग भी आ रही है गेमिंग की एकदम। और काफ़ी अच्छी प्रीमियम क्वालिटी का माउस है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, और काफ़ी अच्छा है ये गेमिंग पर्पस के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, और बाकी चाहे फैशन पर्पस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करूँगा यार, 464 रुपीज़ इसका मुझे पड़ा है टोटल अमेज़ोन से।
तो यार एक बिगिनर लेवल और entry level gaming के लिए बहुत ही अच्छा एक गेमिंग mouse है। तो मैं रिकमेंड करूंगा गेमर्स से कि अगर ख़रीदना चाहें तो ख़रीद सकते हैं। HP store पे इसकी जो वैल्यू है 1700 के अराउंड है, लेकिन अमेज़ॉन पे इस टाइम सेल वगैरह चल रही है तो आप जाएं वहां से परचेज़ कर सकते हैं। mouse काफ़ी अच्छा है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा और मेरे चैनल the Technocratics को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और क्योंकि जैसे मैं ऐसा कंटेंट हमेशा लाता रहता हूँ, पोस्ट करता रहता हूँ, आपको भी अपडेट्स मिलते रहें, उस बेल आइकन को भी ऑल पे कर दीजिएगा। So have a nice day.